नमस्कार बहुत स्वागत है आपका अक्सर आपने देखा होगा कि सर में जू हो जाता है और जो जू है वो अधिकतर एक दूसे बैक्ति के निकट संग्पक के जर्ये ही फैलता है अगर किसी बैक्ति के सर में जू है अगर उनके साथ में बैठ जाना तो आपके सर में आ ही जा क्या है एक परजीवी है और पंकहिन कीड़ा है शरीर या सिर या पेडू वाले अस्थान पर संक्रमन करता है कपड़े या फिर आप कोई भी किसी की कोई वस्तू यूज करते हैं तो उसके जरिये आसानी से आप तक वो आ सकता है अब सिर की जू जो बालों में होती है जो आप के सर की स्कीन है उसका संक्रमन को बढ़ा देती है और संक्रमन बढ़ने से अगर किसी बेखती कि आपने कंगी को ब्रस को टोपी को अन्य कोई भी वस्तू का आप ने यूज किया तो यकिनन वो आपके सर में आ ही जाएगा और ये संक्रमन कभी भी अच्छा नहीं होता वैस इसलिए हमेशा साफ सफाई का ध्यान रखें, माना जाता है लहसन का अर्क होता है, उससे जू जल्दी भाग जाता है, और ऐसे लोगों से जरत दूर ही रहें, जिनके सर में जू है, दूरियां बना कर रखें, वरना वो आपके भी सरीर में आ जाएगा, सरीर की जू के काटने से सरीर में तवचा में छोटे लाल सुई की नोग जितने छेद होते हैं, और खुरचने के निसान और पित्ती दिखती है, अगर बहुत जलन हो, तुरन डॉक्टर से दिखाएं, और अपना इलाज कराएं, क्योंकि ये अच्छा नहीं होता, और कभी- संदो जैसा दिखेगा, और ये जो बैस्क मादा चिलर है, प्रती दिन तीन से पांच अंडे देता है, और इसकी संख्या बहुत तेजी से बढ़ती है, और सिर की तवचा से थोरी तूरी पर भी ये आपको मिल जाएगी असानी से, तो संभव हो, इन चीजों से बाहट रहन के लिए आप उपाय करें, कपड़े बिस्तर, बेगरा का साफ सफाई का भी ध्यान रखें, और इसके उपचार जरूर करें, नीम का पत्ता का पानी में अच्छी तरह से उबाल कर फिर इसको ठंडा करके इससे सर्द होने से भी जूओं की समस्या में राहत मिलती है, हम आप बिदा लेते हैं, जानकार या अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें, सेर करें, कमेंट करें, धन्यवाद हम फिर मिलेंगे